Hello friends, welcome to my channel. So friend, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं स्टोरी जिसका नाम है The kitemaker, यानी कि ये जो स्टोरी है वो एक पतंग बनाने वाले व्यक्ति पर है और इनका नाम होता है महमूद। इन्हीं का एक ग्रैंड चिल्ड्रन होता है, that means इनका एक पोता होता है जिसका नाम होता है अली। जो महमूद है वो रामनाथन गली में उनका घर होता है और वहाँ पर वो रहते हैं और इसी गली में एक पुरानी मस्जिद होती है और उस मस्जिद के बाहर एक पीपल का पेड़ लगा हुआ होता है, जहाँ पर क्या है कि महमूद जब जवान हुआ करता था उस टाइम पर जो लोग हैं वो उस पीपल के पेड़ के नीचे आकर बैठा करते थे और फ्री टाइम में वो वहाँ पर बातें किया करते थे। तो जो महमूद है वो अपने, यानी कि ये जो स्टोरी है इसमें वो ओल्ड टाइम के बारे में, अपना जो पास्ट है जब वो जवान हुआ करते थे उस समय के बारे में सोचते हैं। जो अली होता है वो गली में क्या है पतंग उड़ा रहा होता है, तभी उसकी जो पतंग है वो उस बरगद के पेड़ पर फंस जाती है, that means अटक जाती है। तो जो अली है वो भागता हुआ अपने घर पर आता है और जो महमूद है वो घर में जो आंगन, खुला आंगन है वहाँ पर चारपाई पर लेटे हुए होते हैं। तो जो अली है वो भागता हुआ अपने दादाजी के पास आता है और कहता है, दादाजी दादाजी मेरी पतंग चली गई। तब जो महमूद है उन्हें लगता है कि उसकी जो पतंग है वो कट गई है। तो यहाँ पर जो महमूद है वो उनसे पूछता है कि जो तुम्हारी पतंग है वो क्या कट चुकी है, कि क्या तुम्हारी पतंग का मांझा है जो वो कच्चा था? तो अली कहता है कि नहीं नहीं, मेरी पतंग कटी नहीं है, मेरी जो पतंग है वो बरगद के पेड़ में फंस चुकी है। तो यहाँ पर जो महमूद है वो कहता है कि मुझे बहुत ज़्यादा दुख है कि अब मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, इसलिए मैं तुम्हें पतंग तो उड़ानी नहीं सिखा सकता, लेकिन मैंने अभी ही पतंग बनाई है जिसे मैंने धूप में, यानी कि कुछ मतलब धूप में जैसे फेविकॉल वगैरह लगाई थी, उसे क्या है कि चिपक जाने के लिए रखा था, यानी कि सूख जाने के लिए रखा था। तो जो महमूद है उन्होंने जो नई पतंग बनाई होती है वो अपने पोते अली को दे देते हैं, जिससे जो अली है वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। तो ये नॉर्मल ये जो स्टोरी है वो आप अपने ऊपर भी अप्लाई कर सकते हो कि आपकी जो पतंग है वो कट जाए और आप अपने दादाजी के पास जाओ और उन्हें कहो, तब जैसे दादाजी आपको एक नई पतंग देते हैं तो जिस तरीके की खुशी आपको होगी वैसे ही जो खुशी है वो अली को होती है। जो अली है वो दादाजी के प्रति अपना जो लव है उसे एक्सप्रेस करता है, यानी कि उन्हें thank you वगैरह कहता है और वो वापस चला जाता है पतंग उड़ाने के लिए। फिर क्या होता है कि जो अली है वो तो वहाँ से आंगन से चला जाता है और वो पतंग उड़ाने लग जाता है। इसी दौरान क्या होता है कि जो महमूद है, जो काइट मेकर है, वो अपने पास्ट के टाइम के बारे में सोचने लग जाते हैं। तो जो महमूद है वो एक काइट मेकर होता है, उनकी खुद की भी दुकान होती है, लेकिन उनकी जो दुकान है उन्होंने बेच बेच देते हैं वो बाद में। लेकिन जो महमूद है उसे क्या है कि अभी भी पतंग बनाने का शौक़ होता है और वो अपने पोते अली के लिए पतंग बनाते रहते हैं।
तो जो महमूद है वो सोचते हैं कि पहले क्या होता था कि लोगों को बहुत ज़्यादा खुशी मिलती थी पतंग उड़ाने में, वो बहुत ज़्यादा क्या एक्साइटेड होते थे पतंग उड़ाने में। लेकिन क्या है कि आज का जो समय है इसमें जो लोग हैं वो क्या है कि इंडोर गेम्स पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, आउटडोर गेम्स है जो उस पर यानी कि फोकस ही नहीं करते या फिर वो आउटडोर गेम नहीं खेलते हैं। ये चीज़ें आप अपनी लाइफ में भी देख सकते हो कि किस तरीके से आज के टाइमिंग में ज़्यादातर जो बच्चे होते हैं वो घर पर ही यानी कि इंडोर गेम्स वगैरह खेलते हैं, वो बाहर नहीं जाते हैं, कम ही बाहर जाकर खेलते हैं। तो जो महमूद है उसी के बारे में सोचता है कि किस तरीके से जो समय है वो चेंज हो चुका है। पहले लोगों को पतंग उड़ाना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता था, लेकिन आजकल जो लोग हैं वो अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा क्या है बिज़ी हैं, जिसके कारण क्या है कि वो पतंग वगैरह नहीं उड़ाते हैं। इसके बाद जो महमूद है वो कहते हैं कि जब वो जवान होते थे तब क्या है कि वहाँ पर नवाब रहते थे और वो उन्हें भी क्या है पतंग उड़ाने का शौक़ होता था, और वो क्या करते थे कि वो नदी के किनारे अपने दरबारियों के साथ जाते थे और वहाँ पर क्या है पतंग उड़ाया करते थे। तो जो महमूद है वो कहते हैं यानी कि वो अपने बारे में ही सोच रहे होते हैं, तो वो सोचते हैं कि मैं एक ऐसा टाइम था जब मैं अपने जहाँ पर वो रहते हैं वहाँ पर वो बहुत ज़्यादा फेमस हुआ करते थे पतंग बनाने के नाम से, यानी कि kite maker, as a kite maker के रूप में वो बहुत ज़्यादा क्या है फेमस हुआ करते थे। लेकिन क्या है कि अब जो लोग हैं वो क्या है उन्हें जानते तक नहीं हैं। वो कह यानी कि यहाँ पर जो महमूद है वो ये सोचते हैं कि पहले के जो लोगों के रिलेशन थे वो बहुत ज़्यादा अच्छे थे, आपस में बोलते चलते थे, एक दूसरे से मिलते जुलते थे। लेकिन आज का टाइम ऐसा है कि हम पड़ोस में कौन रह रहा है कौन नहीं रह रहा है इसके बारे में भी नहीं जानते हैं। तो जो महमूद है वो इसी के बारे में सोच रहे होते हैं। जो महमूद है वो क्या है कि नवाब के लिए एक अच्छी प्रकार की यानी कि एक अलग सी क्या है पतंग बनाते हैं। तो जैसे यानी कि ये जो पतंग है इसका नाम होता है ड्रैगन पतंग। तो जैसे लोगों को इसके बारे में पता चलता है ये अफवाह जो वो पूरे शहर में फैल जाती है, जिसके कारण क्या होता है कि जिस दिन नवाब ने पतंग उड़ानी थी उस दिन क्या है कि काफ़ी सारे लोग वहाँ पर इकट्ठा हो जाते हैं उस पतंग को देखने के लिए। लेकिन ये जो ड्रैगन पतंग है इसमें क्या है कि जब इसको उड़ाया जाता है तो इसमें से बहुत ही ज़्यादा ख़राब आवाज़ें आती हैं। ऐसा लगता है कि ये जो पतंग है ये काफ़ी सारी शिकायतें कर रही हैं। तभी क्या होता है कि जो महमूद है वो नवाब के लिए एक और पतंग बनाता है और ये ऐसी पतंग होती है कि जब इसको उड़ाया जाता है तो इसमें से क्या है कि संगीत की आवाज़ आती है, जैसे कि कोई अच्छा गाना या अच्छी यानी कि इसमें से क्या धुन वगैरह निकलती थी। तो इस तरीके से जो महमूद है वो अपने जो जहाँ पर वो रहते थे वहाँ पर क्या है कि बहुत ज़्यादा फेमस हो जाते हैं। जो महमूद है वो सोचते हैं कि किस तरीके से पहले पतंगों का महत्व था और इसी पतंग के कारण वो अपने शहर जहाँ पर वो रहते हैं वहाँ पर फेमस थे और कैसे जो लोग हैं वो उन्हें मिलने के लिए आया करते थे। तो जो महमूद है वो सोचते हैं कि जब वो जवान थे तब एक दिन वो बीमार हो चुके थे, तब किस तरीके से काफ़ी सारे उनके आसपास के जो लोग थे जो उन्हें जानते थे वो उनसे मिलने आते हैं, उनका हालचाल पूछने आते हैं। लेकिन जब अब वो वृद्ध हो चुके हैं, अब उनकी जो लाइफ है उसका एक एंड टाइम है, तब क्या है कि कोई भी उनसे मिलने नहीं आता है। इसके बाद जो महमूद है वो ये सोचते हैं कि वो जो बरगद का पेड़ है, यानी कि पहले के टाइम में क्या होता था कि जो लोग हैं वो बरगद के पेड़ के नीचे बैठते थे, वहाँ पर बातें वगैरह करते थे, यानी कि एक अच्छा टाइम स्पेंड करते थे। लेकिन जो महमूद है वो सोचते हैं कि अब जो टाइम है वो चेंज हो चुका है, अब किसी के पास भी बरगद के पेड़ के नीचे बैठने का समय नहीं है, वो अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा बिजी हो चुके हैं। अब क्या है कि जो बरगद के पेड़ के नीचे सिर्फ वही बैठता है जिसे गर्मी में थोड़े टाइम के लिए यानी कि रेस्ट चाहिए होता है या फिर जिसे छाया की आवश्यकता होती है। तो इस तरीके से जो महमूद है वो अपनी और बरगद के पेड़ की समानता देखते हैं कि किस तरीके से पहले उनकी खुद की और बरगद के पेड़ की इम्पोर्टेंस होती थी, लेकिन जैसे जैसे समय बीत रहा है तो लोगों की जो थिंकिंग है चीज़ों के प्रति वो चेंज होती जा रही है। महमूद है जो इनके दो बेटे होते हैं, जिसमें से एक बेटा तो जब इंडिया का डिवाइडेशन होता है तब वहाँ पे क्या है कि वो पाकिस्तान में रह जाता है और वहाँ से वो भारत नहीं आ पाता है। और इनका जो दूसरा बेटा होता है वो पास के ही एक गराज में काम करता है और उसी का बेटा होता है अली, जो कि महमूद का ग्रैंड चिल्ड्रन यानी कि पोता होता है। तो जो महमूद है वो अली को यानी कि पतंग उड़ाते हुए देखकर ही खुश हो जाते हैं। तो इस तरीके से जो महमूद है वो अपने पास टाइम के बारे में सोचते हैं कि किस तरीके से पहले जो राजा महाराजा होते थे उन्हें भी पतंग उड़ाने का शौक़ था, लेकिन आज के जो लोग हैं उन्हें पतंग उड़ाने का शौक़ नहीं है, ना ही वो पतंग उड़ाना पसंद करते हैं। इसके बाद क्या होता है कि इस तरीके से जो महमूद है वो अपनी पास्ट लाइफ के बारे में सोचते हैं और थोड़ी देर बाद क्या होता है कि जो महमूद है वो वापस यानी कि निंद्रा में जाने लगते हैं। उन्हें लगता है कि वो वापस क्या है सपना वगैरह देख रहे हैं। और इसके बाद क्या होता है कि जो अली होता है वो वापस घर पर आने आ जाता है और जैसे वो आंगन के दरवाजे पर पहुंचता है तो वो ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा होता है। तो जो महमूद है उन्हें अली की आवाज़ तो आ रही होती है लेकिन समझ नहीं आता कि वो क्या बोल रहा है। तो जो अली है वो अपनी मदर के बारे में पूछ रहा होता है। तो जो अली है वो बाद में महमूद अपने दादाजी के पास आता है आंगन में और क्या है कि उन्हें बुलाता है, लेकिन महमूद की तरफ से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आता है। अली है जो वो महमूद के फेस पर क्या है अपना हाथ रखता है, यानी कि अपने दादाजी के फेस पर हाथ रखता है, उन्हें उठाने की कोशिश करता है, लेकिन क्या है कि जो महमूद है वो किसी भी प्रकार का रिस्पॉन्स नहीं करते हैं। इसके बाद जो अली है वो बाहर चला जाता है और वहाँ पर चिल्लाने लग जाता है और अपनी मदर के बारे में पूछने लग जाता है कि उनकी जो मदर है वो बाज़ार से आई हैं या फिर नहीं आई हैं। सो यहाँ पर जो महमूद है वो सोचता है कि यानी कि जो अली है वो क्या है कि एक नए पौधे की तरह है जो कि उनके आंगन में लगा हुआ है, एक छुई मुई का पौधा होता है उनके आंगन में। तो जो महमूद है वो सोचते हैं कि मैं यानी कि वो खुद काइट मेकर है जो वो अपने आप को बरगद के पेड़ से कंपेयर करते हैं कि किस तरीके से बरगद का पेड़ है जो वो भी ओल्ड होता जा रहा है और जो महमूद है वो भी क्या है ओल्ड हो चुके हैं। और जो अली है वो अभी यानी कि एक छोटा बच्चा है जिसकी तुलना वो आंगन में लगे हुए छुई मुई के पौधे से करते हैं। और जैसे ही थोड़े समय में क्या होगा कि जो यानी कि ये जो छुई मुई का पौधा है ये भी क्या है पेड़ में कन्वर्ट हो जाएगा एंड जो महमूद है वो भी क्या है युवा हो जाएगा। सो, इस तरीके से ये जो पॉइंट स्टोरी है ये ख़त्म हो जाती है। होपफुली आपको ये जो स्टोरी है वो समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो like my video, subscribe my channel. Thank you friends for watching my video. Thank you.